अगर आप लोग कर रहे हैं सीए की तैयारी और आप हैं सीए एस्पिरेंट, तो सीए इंटर के जो बैचेज हैं वो शुरू होने वाले हैं ग्रुप वन और ग्रुप टू के अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे 28 जुलाई से। जी हाँ, जो ग्रुप वन है और ग्रुप टू है उसके बैचेज जो हैं वो शुरू होने वाले हैं 28 जुलाई से। जो बच्चे नवंबर 2021 का अटेम्प्ट जो है वो ट्राई कर रहे हैं या फिर मई 2022 का अटेम्प्ट जो है वो ट्राई कर रहे हैं बाय अनअकैडमी टॉप एजुकेटर्स, जिनकी लिस्ट आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसी तरीके से आपका जो आइकॉनिक है, जो आपका प्लस मेंबरशिप है, उसकी जो एक्टिवेशन है वो आप स्टार्ट कर सकते हैं अनअकैडमी के जरिए। आपको 12 महीने पे प्लस सब्सक्रिप्शन पे फिलहाल 2 महीने फ्री दिए जा रहे हैं और आप यहाँ पे प्राइसिंग जो है वो भी चेक कर सकते हैं, 6 महीने की, 12 महीने की, 24 महीने की, ये प्लस की है सीए इंटरमीडिएट की। और अगर आप आइकॉनिक लेते हैं तो भाई क्या ही कहने हैं, आपको मिलने वाला है personal coach, printed books, test series, Discord और एक्सपर्ट सेशन अनअकैडमी के द्वारा जितनी भी पीडीएफ्स हैं वो सब आपको अवेलेबल करा दी जाएंगी ऐप के जरिए। आइकॉनिक के आप यहां पर रेट्स चेक कर सकते हो, बहुत ही मिनिमल रेट्स रखे गए हैं अनअकैडमी के जरिए। और इसमें आपको जो है 6 महीने का प्लान, 12 महीने का, 24 महीने का जो है वो यहां पर आपको दिखाया गया है। इसके अलावा अनअकैडमी लेके आया है कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट जो सीए के बच्चों के लिए है। इस टेस्ट के जरिए आप जीत सकते हैं 1 करोड़ तक की स्कॉलरशिप जो है वो बच्चों को दी जाएगी। टेस्ट जो है वो इंग्लिश में होगा, 40 मिनट का होगा, 60 क्वेश्चंस दिए जाएंगे, फ्री लाइव टेस्ट होने वाला है एंड्रॉइड ऐप पे, ये होने वाला है संडे को 12 बजे। जी हाँ, याद रखिएगा संडे को 12 बजे होने वाला है। और अगर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर तो आप लोगों को हमारा कोड यूज करना होगा S O L ten. S O L ten code use करते ही सीधे फ्लैट 10% का आपको ऑफ मिलेगा। एक सीए की मैराथन जो है वो सीरीज शुरू होने वाली है 22 जुलाई से। मैराथन क्लासेस जो हैं वो अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। लिंक आपको सीधे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे विद our code. Hello दोस्तों, this is Sachin Bansal from SOL update. तो भाई आज हम बात करने वाले हैं NCWEB के बारे में। आप में से बहुत कम बच्चों को NCWEB के बारे में जानकारी है। NCWEB एक कॉलेज है delhi university का, या एक ब्रांच कह सकते हो delhi university का, जिसका काम है लड़कियों को ओपन से ग्रेजुएशन और मास्टर्स करवाना, यानी कि सिर्फ फीमेल कैंडिडेट जो हैं वही इसमें अलाउ हैं, मेल कैंडिडेट अलाउ नहीं है। लेकिन क्या इसमें एडमिशन लेना आसान है और क्या जब SOL है तो NCWEB की क्या जरूरत है? तो भाई दोनों चीजें आप लोगों को क्लियर कर देता हूं। सबसे पहले तो ये आपको बात समझनी होगी कि SOL से कई गुना बेहतर है NCWEB, और NCWEB में एडमिशन हर किसी को नहीं मिलता। NCWEB में उन्हीं लड़कियों को एडमिशन मिलेगा जो बच्चे मेरिट से आएंगे। यूजी की अगर मैं बात करूं तो, अंडर ग्रेजुएट कोर्स की अगर मैं बात करूं तो, यानी इसकी भी मेरिट लिस्ट निकलती है। और अगर आपका delhi university REgular में नहीं आता तो आप NCWEB की मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हैं, और अगर आपका नंबर आता है, आपकी परसेंटेज मैच होती है, तो आप NCWEB में एडमिशन ले सकते हैं। तो आप कहोगे सर इसमें SOL से अलग क्या है? अलग सबसे पहले तो कम बच्चों में आपकी पढ़ाई होगी, दूसरा आपको कॉलेज दिया जाएगा। जैसे SOL में आपका कोई कॉलेज नहीं होता, लेकिन यहां पे आपको कॉलेज दिया जाएगा। आपको कहा जाएगा भैया आप कालंदी कॉलेज में हैं, आप भारती कॉलेज में हैं, आप अदिति महाविद्यालय में हैं। आपको कोई कॉलेज दिया जाएगा जिस कॉलेज से आपकी 3 साल की पूरी स्टडीज होंगी, वहां पर टीचर्स होंगे, वहां पे आपके डाउट सेशन होंगे, वहीं से आपका सारा काम होगा, आपकी फीस भी वहीं पे होगी और सारा काम आपका जो है वो वहीं से होगा।
ठीक है जी, यानी कि आपको पूरी तरह से कॉलेज के मजे मिलने वाले हैं और सैटरडे संडे आपकी क्लास होती है। ठीक है, SOL में क्या होता है, कॉलेज के मजे तो बिल्कुल नहीं मिलते, बच्चे इतने सारे होते हैं, क्लासेस का पता नहीं चलता। यहां पर आपको प्रोफेसर्स मिल रहे हैं, टीचर्स मिल रहे हैं, पढ़ाई का मौका मिल रहा है, आपके नाम के साथ कॉलेज का नाम अटैच होके आ रहा है, तो आपको एक पूरी रेगुलर वाली फील मिलती है ओपन की फॉर्म में। लेकिन यहाँ पे हर कोई अलाउ नहीं है। पहली बात तो सिर्फ गर्ल्स अलाउ है और दूसरा वो बच्चे जो मेरिट में इनकी लिस्ट में आए हैं वही। तो NCWEB में क्या हम पीजी में जा सकते हैं? सबसे बड़ी बात यही है कि भाई ग्रेजुएशन तो चलो जैसे तैसे अब हो गई, क्या मैं मास्टर्स कोर्स करने के लिए NCWEB में जा सकती हूं? देखो भाई, अगर लड़के इस वीडियो को देख रहे हैं तो छोड़ सकते हैं क्योंकि उनका यहां कोई काम नहीं है। ये वीडियो मेनली लड़कियों के लिए ही है क्योंकि उनका एक बेहतर करियर ऑप्शन NCWEB उन्हें दे सकता है। NCWEB ऐसे ऐसे कोर्स कराता है जो SOL नहीं कराता, ठीक है जी, और बहुत सारे कोर्सेज कराता है मास्टर्स लेवल पर, जिसके बारे में अगर आप इंटरनेट पे ढूंढोगे तो आपको खुद जानकारी नहीं मिलेगी क्योंकि जानकारी अवेलेबल ही नहीं है। किसी ने कभी सोचा ही नहीं यहां जाने के बारे में, या किसी ने इसके बारे में लिखने की हिम्मत ही नहीं उठाई। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज है, बहुत कम बच्चे जाते हैं, तो भाई वो आपस में ही सब हो जाता है, इसको इंफॉर्मेशन मिल जाती है। वो सिकंदर जिसको नहीं मिलती वो बेचारा धक्के खाता रहता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो के जरिए कि भाई आप कैसे NCWEB में PG Admission ले सकते हैं। तो आइए जानते हैं भाई। सबसे पहले तो भाई PG Admission के लिए NCWEB में आपको करना क्या होगा, पहले तो ये जानिए कि कोर्स कौन-कौन से और उन कोर्सेज में कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। जैसे SOL का हम सीट ढूंढते हैं, कहीं मिलती नहीं है भाई साहब, पूरी वेबसाइट छान मारी, SOL की देख ली, प्रोस्पेक्टस पढ़ लिया, कहीं कोई जानकारी नहीं है। तो भाई NCWEB में ये बताइए कोर्स कितनी है और सीटें कितनी है। तो भाई देखो आपके सामने आपके कोर्सेज दिख रहे होंगे आपको, एमए है और एमएससी है मैथमेटिक्स में, जो कहीं मिलती नहीं है। एमएससी मैथमेटिक्स बच्चे ढूंढते रहते हैं, नहीं मिलती ओपन से, यहां मिल रही है। 75 सीट्स है। एमए इन इंग्लिश है 112 सीट, नीचे सारी 112 सीट्स हैं। एमए इन हिंदी है, एमए इन हिस्ट्री है, फिलोसफी है, पॉलिटिकल साइंस है, बंगाली है, संस्कृत है, उर्दू है, पंजाबी है, अरेबिक है, पर्शियन है। ये सारी लैंग्वेजेस हैं जो नीचे दी हुई हैं। इसमें जो मेन है आपका हिस्ट्री है, फिलोसफी है और पॉलिटिकल साइंस है, हिंदी है। इसके अलावा बाकी आपकी सारी लैंग्वेजेस अदर स्टेट्स में ज़्यादातर चलती हैं, या अगर आप पर्टिकुलर टीचर बनना चाहते हैं किसी एक सब्जेक्ट में तो आप यहां से मास्टर्स करें, आपको अच्छा स्कोप यहां पर दिख रहा होगा। 112 बारह सीटें सारी मास्टर्स में हैं, और एमएससी अगर मैथमेटिक्स करना चाहते हो या एमए मैथमेटिक्स करना चाहते हो तो उसके लिए 75 सीट्स अवेलेबल हैं। तो सर ये बता दो फटाफट कि फीस कितनी लगेगी तो मैं फॉर्म भरने की सोचूं। तो भाई इसकी जो फीस है वो अप्रॉक्सीमेटली 4500 रुपीज है, जितनी आपकी SOL की है, 4500 से 5000 के बीच मान के चलो। इनकी वेबसाइट से मुझे 4500 मिला है तो मैंने वहां पे लिख दिया है। 4500 से 5000 एक साल की फीस है। SOL में भी इतनी होती है, आप इग्नू की तरफ जाओगे तो इन कोर्सेज की लगभग इतनी ही फीस है, ठीक है। तो एक बढ़िया फीस में आपको क्या मिल रहा है, प्रोफेसर्स मिल रहे हैं, कॉलेज मिल रहा है जहां पर आप जाके पढ़ सकते हो। तो सर ये बताओ इसका एडमिशन प्रोसेस कैसे होगा। तो भाई जो आप delhi university का अभी फॉर्म निकला हुआ है, जिसकी मैंने कल वीडियो बनाई थी कि कैसे फॉर्म भरना है, अगर आपने नहीं देखी तो जरूर देखिए।
उस वीडियो के हिसाब से आप फॉर्म अपना भर दीजिए delhi university की वेबसाइट पर जाके। NCWEB के लिए भी वही फॉर्म एप्लीकेबल होगा, उसमें NCWEB का ऑप्शन आप चूज करेंगे जब आप कॉलेज सेलेक्ट कर रहे होंगे, और फिर आपकी जो कट ऑफ है वो NCWEB की लिस्ट में आ सकती है। लेकिन इसकी शर्त यही है कि आप लड़की होनी चाहिए, यानी फीमेल होने चाहिए, उन्हीं को ही यहां पर नंबर मिलता है। ठीक है जी। अब सर मुझे ये बताइए कि सर सेंटर कौन-कौन से होंगे? तो भाई मैंने बहुत ढूंढा, मास्टर्स के सेंटर मुझे नहीं मिले, लेकिन ये नॉर्मल सेंटर्स हैं NCWEB के जहां पर यूजी के कोर्स होते हैं, तो इन्हीं में से किसी ना किसी में पीजी के कोर्स भी होंगे। जैसे अदिति महाविद्यालय है, आर्यभट्टा है, भगिनी निवेदिता कॉलेज है, भारती कॉलेज है, रामानुजन कॉलेज है, सत्यवती है, जेडीएम है, और दुनिया भर के कॉलेजेस आप यहाँ पर देख सकते हैं। इन सब जगहों पर NCWEB के स्टडी सेंटर हैं। पांच दिन यहाँ रेगुलर की क्लास चलती है, सैटरडे संडे यहाँ पर NCWEB की क्लासेस चलती है। ठीक है जी। तो NCWEB आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा मौका है। अगर आप लोग अभी ग्रेजुएशन से निकल के कॉलेज की तरफ देख रहे हैं, क्योंकि आपको पता है भाई रेगुलर में एडमिशन मिलना आसान नहीं है, रेगुलर की भीड़ में सारे बच्चे रहते हैं, रेगुलर वाले भी रहते हैं, SOL वाले भी रहते हैं, NCWEB वाले भी रहते हैं, और बाकी दूसरी कॉलेजों के बच्चे भी रहते हैं। तो अगर आप सेफ साइड अपने आप को ढूंढ रहे हो तो SOL पे ना भरोसा करके NCWEB की तरफ जाइए। अगर आपको यहां पर मौका मिलता है तो मेरी ये रिकमेंडेशन रहेगी कि आप यहां जाएं, बहुत ही बेहतरीन जगह है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम होता है, ग्रेजुएशन भी ये लोग बहुत ही बढ़िया तरीके से कराते हैं और उसी तरीके से मास्टर्स भी इनकी अच्छी होती है। आपको पता होगा भाई सेमेस्टर वाइज आजकल सब कुछ चल रहा है, तो इनका भी यहाँ पर सेमेस्टर वाइज ही चीजें चलेंगी। भाई ये सब सारी जानकारी थी NCWEB के बारे में। अगर आप लोगों को कोई क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, है ना, तो अगर आप लोगों के कोई क्वेश्चन है तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। सारे क्वेश्चन का मैं रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। कल जो वीडियो बनाई थी उसके बाद बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन आए थे, मैंने सारे रिप्लाई किए हैं, कोई एक आधा छूट गया हो तो बात अलग है। आप लोगों के भी सारे क्वेश्चंस को पर्सनली हैंडल करूंगा। उसके बावजूद अगर आपकी कोई बात रह जाए, आपको कोई लंबी बात करनी है, तो आप लोग हमसे SOL Help Desk पे कनेक्ट हो सकते हैं। उसका नंबर नीचे आपको टेली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप हमें टेलीग्राम मैसेज कर सकते हैं और आपकी बात पूरी तरह सुनी जाएगी, समझी जाएगी और जितनी मदद की जा सकती है आप लोगों की मदद की जाएगी। NCWEB की अपनी खुद की वेबसाइट है, आप लोग उसे भी सर्च कर सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में NCWEB की वेबसाइट भी डाल दूंगा। NCWEB की वेबसाइट पे ज्यादा कुछ दिया नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी आप लोग सर्च करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ स्टडी मटेरियल भी अवेलेबल है और बाकी चीजें भी अवेलेबल हैं। तो I hope आप लोगों को आज की वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको लगता है कि इससे मुझे कुछ ऐसी चीज पता चली है जो पहले नहीं पता थी, तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं, और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, ताकि हम लोग इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों तक लाते रहें। Thank you very much. This was Sachin Bansal signing off.